Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 23 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल इसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्टडी के भी प्रोवाइड कराते हैं। ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स संबंधित आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। साथ ही आपको बता दें कि आपके आने वाले जो भी Banking एग्ज़ाम्स हैं, जो मेंस एग्जामिनेशंस हैं, तो उनके लिए हमने जनरल अवेयरनेस की एक मॉक टेस्ट सीरीज़ लॉन्च की है, जिसमें 12 टेस्ट हैं और हर एक टेस्ट में 40 क्वेश्चंस इंक्लूड हैं। तो इस टेस्ट सीरीज़ की ड्यूरेशन 6 मंथ्स की है और इसमें मार्च से लेकर सितंबर तक के जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हमको लगे कि आपके एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, तो उनका एक तरह का आप कंपाइलेशन कह सकते हैं, उनको टेस्ट के रूप में हमने यहाँ पर आपके लिए लाए हैं। तो यदि आप बाय करना चाहते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Which film was chosen as India's official entry for the 95th Academy Awards in the Best International Feature Film category? सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म श्रेणी में पिचानवे अकादमी पुरस्कार के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में किस फिल्म को चुना गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, शेलो शो, या आप इसको कहें छेलो, छेलो शो। तो देखिए, फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया, इसने गुजराती ड्रामा छेलो शो, यानी कि इंग्लिश में अगर हम बोले लास्ट फिल्म शो, इसको नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड्स में best international feature film category में भारत की ओर से ओर से ऑफिशियल एंट्री डिक्लेयर किया है। आपको बता दें, ये जो फिल्म है इसको डायरेक्ट किया है पान नलीन ने और इसमें भवीन राबरी, गिरीशा मीना, विकास बाटा, भावेश श्रीमली, दीपेन रावल, राहुल कोहली इसमें जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। साथ ही सिद्धार्थ रॉय कपूर की जो रॉय कपूर फिल्म्स हैं, Jugaad motion pictures, monsoon films, Shallow show LLP, Mark Duale, ये सभी ने इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है। इसकी अनाउंसमेंट की गई फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया के जो सेक्रेटरी जनरल हैं सुपर्ण सेन, इनके द्वारा, और जो जूरी रही जिसकी अध्यक्षता जूरी की अध्यक्षता की कन्नड़ डायरेक्टर टी एस नागाभरणा ने। तो इन्होंने ही जो है इस जूरी ने ही इस फिल्म को सिलेक्ट किया है। जो नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड्स हैं, यानी कि जिन्हें ऑस्कर्स भी बोला जाता है, उनके लिए भारत की ओर से ऑफिशियल एंट्री।
आपको बता दें 2013 में द गुड रोड, ये भी गुजराती फिल्म रही भारत की ओर से। तो इसके बाद अब ये सेकंड फिल्म बन गई है जिसे भारत की ओर से ऑस्कर्स के लिए नॉमिनेट किया गया है। तो पहली कौन सी थी? ये द गुड रोड। अच्छा, जो नाइन्टी फिफ्थ एकेडमी अवार्ड्स हैं ये सेरेमनी कहाँ पर होगी? ये आपकी यूनाइटेड स्टेट्स में होगी, लॉस एंजल्स कैलिफोर्निया में, 12 मार्च 2023 को। The lumpy skin disease, a virus that has affected thousands of cattle across India, is caused by which virus? ढेलेदार त्वचा रोग, एक वायरस जिसने पूरे भारत में हजारों मवेशियों को प्रभावित किया है, किस वायरस के कारण होता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन रहेगा कैप्रीपॉक्स। तो लंपी स्किन डिजीज़ के बारे में आप कई दिन से सुन रहे होंगे। तो लंपी स्किन डिजीज़ वायरस के कारण ये होता है और जो ये वायरस है ये कैप्रीपॉक्स वायरस जीनस से बिलोंग करता है। और ये जो कैप्रीपॉक्स वायरस जीनस है ये किस फैमिली से संबंधित है? ये पॉक्स वायरस इस फैमिली से संबंधित है। इसी फैमिली से स्मॉल पॉक्स और मंकी पॉक्स वायरस संबंधित है। आपको जानना चाहिए जो ये वायरस है, ये जो इन्फेक्टेड एनिमल है जिसको डिजीज़ हो जाती है उसके लिम्फ नोड्स को अफेक्ट करता है। तो उसके जो नोड्स होते हैं उनको एनलार्ज कर देता है, यानी कि साइज़ में बड़ा हो जाता है, एक तरह की गांठ हो जाती है, जैसे फोड़े टाइप में हो जाती है और स्किन में हो जाती है ये। और उसके बाद फिर ये अल्सर में भी बदल जाते हैं और उसके बाद स्कैप्स भी डेवलप हो जाता है स्किन में। स्कैप्स मतलब जो आपने देखा होगा चोट लग जाती है तो ऊपर एक घिसड़ पड़ जाती है ना, या फिर आप कह सकते हैं एक वो पपड़ी सी जम जाती है ना, तो उसको बोलते हैं। अच्छा, ये एक जूनोटिक वायरस नहीं है, ये आप याद रखें, क्योंकि ये एनिमल से ह्यूमंस में ट्रांसफ़र नहीं होता। इसलिए अगर किसी, अ, किसी कैटल को इस तरह की दिक्कत है तो यदि वो दूध देती है तो दूध पीने में भी उसका कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। किस चीज़ से फैलती है ये? मॉस्किटोज़ के काटने से, बाइटिंग जो फ्लाइज है उनके काटने से, टिक्स के द्वारा, है ना। ये काउस और वाटर बुफेलोज में ज़्यादातर देखी गई है डिसीज़। सबसे पहले जाम्बिया में साल उन्नीस सौ उनतीस में इसको ऑब्जर्व किया गया था। उसके बाद ज़्यादातर अफ्रीकन कंट्रीज़ में, वेस्ट एशिया में, साउथ ईस्टर्न यूरोप में, सेंट्रल एशिया में देखने के लिए मिली। भारत में सबसे पहले 2019 में ये डिजीज़ रिपोर्ट की गई थी। Union minister for agriculture and farmers welfare Narendra Singh Tomar ने एक इंडिजिनस वैक्सीन भी इसके लिए लॉन्च की हाल ही में, लंपी प्रोवैक। किसने बनाई है ये vaccine? National equine research centre Hisar Haryana ने। किसके साथ मिलकर? Indian veterinary research institute Izzatnagar Bareilly के साथ मिलकर। World rhino day is celebrate every year on which day? विश्व राइनो दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है SEPTEMBER 22।
आपको जाना चाहिए वर्ल्ड राइनो डे, ये हर साल 22 सितंबर को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? जो 5 राइनो स्पीसीज हैं, जैसे कि greater one horn rhino, Sumatran rhino, Javan rhino, black rhino and white rhino, तो इनके कंजर्वे-, कंजर्वेशन से, अवेयरनेस से संबंधित ये डे मनाया जाता है, जागरूकता फैलाने के लिए। आपको बता दें, अ, पूरे विश्व की एट्टी परसेंट, पूरे विश्व की 80% जो वन हॉर्न राइनो है ये भारत में रहते हैं। खास करके पवित्रा, अ, जो, अ, वाइल्ड लाइफ, अ, पवित्रा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और जो आपका काजीरंगा है यहाँ पर। इस साल इसका थीम रहा है 5 rhino species forever. INS Ajay was decommissioned during a ceremony conducted at Naval Dockyard, Mumbai. In which year was it commissioned? INS Ajay को मुंबई के नवल डॉकयार्ड में आयोजित एक समारोह के दौरान सेवा मुक्त कर दिया गया है, यानी कि रिटायर कर दिया गया है। इसे किस वर्ष कमीशन किया गया था? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 1990। तो आईएनएस अजय इसको 32 साल की ग्लोरियस सर्विस के बाद डीकमीशन कर दिया गया है, रिटायर कर दिया गया है, सेवा मुक्त कर दिया गया है। और ये सेरेमनी हुई नवल डॉकयार्ड मुंबई में। आपको जानना चाहिए आईएनएस अजय को 24 जनवरी 1990 में जॉर्जिया के पोती में, अ, कमीशन किया गया था और ये twenty third patrol vessel squadron जो कि आपकी महाराष्ट्र नवल एरिया में है, इसका पार्ट रहा। इसने कई सारे ऑपरेशंस में पार्टिसिपेट किया, जैसे operation Talwar during Kargil war और operation Parakram in 2001। Which bank has announced a tie-up with Mumbai's best bus service to launch its Aao Bus Karein campaign to promote greener and healthier commuting habits in the city? किस बैंक ने शहर में हरियाली और स्वस्थ आवागमन की आदतों को बढ़ावा देने के लिए अपना आओ बस करें अभियान शुरू करने के लिए मुंबई की बेस्ट बस सेवा के साथ गठजोड़ की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है HDFC bank. तो देखिए HDFC bank ने जो मुंबई की बेस्ट बस सर्विस है इसके साथ टाई अप किया है और टाई अप करके आओ बस करें कैंपेन लॉन्च किया है ताकि शहर में जो लोग हैं उनको हेल्दियर कम्यूटिंग हैबिट्स, अ, जो है उनके अंदर डाली जा सके, प्रमोट की जा सके। तो इसके तहत जो HDFC bank है ये मुंबई में 4 इलेक्ट्रिक व्हीकल AC बसेस, अ, को जो है चालू करेगा और जो कम्यूटर्स हैं यानी कि जो डेली का जिनका आना जाना है तो उनको एनकरेज करेगा कि आप अपनी कार्स अपने घर में छोड़िए और इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का प्रयोग कीजिए आने जाने के लिए। जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको यूज़ कीजिए, जो ये ग्रीन पब्लिक ट्रांसपोर्ट है इसको।
साथ ही एक और current affairs H D F C bank से यहाँ पर बनता है कि H D F C bank का जो एक्सप्रेस कार लोन है इसको ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में best in class lending solution नामित किया गया है। जो एक ग्लोबल फिनटेक फेस्ट है ऑर्गेनाइज किया गया National Payments Corporation of India, Payment Council of India and Fintech Convergence Council के द्वारा। बाकी हमने H D F C bank से संबंधित दो महत्वपूर्ण Current Affairs और पढ़े थे कि H D F C bank ने इंडिया का first electronic bank guarantee issue किया है। साथ ही H D F C bank ने एम ओ यू साइन किया है इंस्टीट्यूट ऑफ Economic ग्रोथ के साथ to set up chair of banking and finance. The International Day of Sign Languages is celebrated on which day? अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर यहाँ ऑप्शन डी रहेगा 23 सितंबर। तो International Day of Sign Languages ये हर साल 23 सितंबर को मनाया जाता है। इसी के साथ International Week of the Deaf यानी कि जो 19 से 25 सितंबर तक ये जो इंटरनेशनल वीक है ये मनाया जाता है। आपको बता दें जो World Federation of the Deaf है ये 1951 को इस्टेब्लिश किया गया था 23 सितंबर के दिन ही। और इसका थीम क्या रहेगा जो International Week of Deaf People है, building inclusive communities for all. तो थीम महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। Which country central bank and the International Financial Services Centers Authority signed a fintech cooperation agreement to facilitate regulatory collaboration and partnership in fintech technology? किस देश के केंद्रीय बैंक और अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण ने फिनटेक प्रौद्योगिकी में नियामक सहयोग और साझेदारी की सुविधा के लिए एक फिनटेक सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा सिंगापुर। तो मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर इसने International Financial Services Centres Authority यानी कि I F S C A के साथ एक फिनटेक कोऑपरेशन एग्रीमेंट साइन किया है ताकि फिनटेक टेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी पार्टनरशिप है इन दोनों के बीच में उसको और आगे बढ़ाया जा सके। आपको जानना चाहिए मॉनेटरी अथॉरिटी ऑफ सिंगापुर ये सिंगापुर का सेंट्रल बैंक है। Noted film actor Manoj Bajpayee released a book titled Muskurate Chand Muskurate Chand Lamhe और कुछ खामोशियाँ। Who authored the book? प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता मनोज वाजपेयी ने मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियाँ नामक पुस्तक का विमोचन किया। पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है जीवेश नंदन। तो जाने माने फिल्म एक्टर मनोज वाजपेयी ने ये बुक को लॉन्च किया है, मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियाँ, in presence of Information and Broadcasting Secretary Apurva Chandra. New Delhi में लॉन्च की गई और ये एक पोएम्स का कलेक्शन आप इसको कह सकते हैं। इसको ऑथर किया है जीवेश नंदन ने।
Who launched Ramakrishna Mission's awakening programme? Ramakrishna Mission के अवेकनिंग कार्यक्रम का शुभारंभ किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा धर्मेंद्र प्रधान। तो union minister for education and skill development and entrepreneurship Dharmendra Pradhan, इन्होंने रामकृष्ण मिशन का जो अवेकनिंग प्रोग्राम है इसको लॉन्च किया है for students of classes first to fifth. तो एक से पाँच साल, एक से पाँच तक की जो क्लासेस होती है उनके स्टूडेंट्स के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया है। आपको बता दें रामकृष्ण मिशन ये 2014 से ही अवेकन सिटीजन प्रोग्राम ACP इसको चला रहा है जो मिडिल स्कूल स्टूडेंट्स हैं, ताकि वे आत्मश्रद्धा यानी कि सेल्फ एस्टीम बिल्ड कर सकें और रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस जो है आ, मतलब उसको बना सकें, रिस्पॉन्सिबल चॉइसेस सेलेक्ट कर सकें। और it helps them to find solutions for all problems of life. तो इतना ही इसमें जानने के लिए। बाकी इसका मोटो भी रहा, जो ये प्रोग्राम है इसका मोटो क्या रहा, for one's own salvation and for the welfare of the world, यानी कि आत्मनो मोक्षार्थम जगद हिताय च। Which state or UT has been declared India's first Swachh Sujal Pradesh? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है अंडमान एंड निकोबार। तो यूनियन जल शक्ति मिनिस्टर गजेंद्र सिंह शेखावत, इन्होंने अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को इंडिया का फर्स्ट स्वच्छ सुजल प्रदेश डिक्लेयर किया है और इससे संबंधित एक सर्टिफिकेट अंडमान निकोबार के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं एडमिरल डी के जोशी इनको सौंपा है। आपको बता दें अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में अब जितने भी विलेजेस हैं उनको हर घर जल सर्टिफाइड कर दिया गया है और सभी ओपन डिफिकेशन फ्री हैं, ODF प्लस विलेजेस हैं। अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स के बारे में आपको जानना चाहिए कि ये इंडियन ओशन में है, इंडोनेशिया और थाईलैंड से काफ़ी पास हैं। इसमें दो आइलैंड्स ग्रुप्स हैं, अंडमान आइलैंड्स और निकोबार आइलैंड्स। इसकी जो कैपिटल है ये पोर्ट ब्लेयर है। यहाँ पर लगभग 836 आइलैंड्स हैं, लेकिन जो इनहेबिटेड हैं यानी कि रहने लायक हैं वो 38 ही हैं। अंडमान एंड निकोबार को सेपरेट करता है 10 degree channel. Name the prominent Indian scientist and industrialist who has been conferred France top civilian honor, the Chevalier de la Legion d'Honneur और Knight of the Legion of Honour. उस प्रमुख भारतीय वैज्ञानिक और औद्योगिक उद्योगपति का नाम बताइए जिससे फ्रांस के शीर्ष नागरिक सम्मान the Chevalier de la Legion d'Honneur या Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। ऑप्शन आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है स्वाति पीरामल।
तो जानी मानी इंडियन साइंटिस्ट और इंडस्ट्री इंडस्ट्रियलिस्ट डॉक्टर स्वाति पीरामल, इनको फ्रांस का टॉप सिविलियन ऑनर दिया गया है, Knight of the Legion of Honour. किस लिए? इंडो फ्रेंच टाइज को बढ़ावा देने के लिए। इंडो फ्रेंच के बीच में जो बिजनेस है, इंडस्ट्री है, साइंस, मेडिसिन, ठीक है, तो इस सभी में कंट्रीब्यूशन के लिए इनको ये सम्मान दिया गया है। आपको बता दें, अगर हम बात करें स्वाति पीरामल की, तो ये मुंबई हेडक्वार्टर्ड पीरामल ग्रुप की वाइस चेयरपर्सन है। Who has assumed charge as ex serviceman welfare secretary, भूतपूर्व सैनिक कल्याण सचिव का पदभार किसने ग्रहण किया? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन डी है विजय कुमार सिंह। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये बताया है कि सीनियर ब्यूरोक्रेट विजय कुमार सिंह, इन्हें एक्स सर्विसमैन वेलफेयर सेक्रेटरी बनाया गया है। The ICC, while announcing a host of rule changes in international cricket, has banned the use of which substance to shine the ball. ICC ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में कई नियमों में बदलाव की घोषणा करते हुए गेंद को चमकाने के लिए किस पदार्थ के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा सलाइवा। तो देखिए, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने कुछ चेंजेस लाए हैं क्रिकेट के रूल्स में और ये एक अक्टूबर से लागू होंगे। तो इसमें देखिए, एक तो यह है कि बॉल को शाइन करने के लिए जो लार का यूज़ करते हैं लोग, अपनी सलाइवा का यूज़ करते हैं, वो अब परमानेंटली प्रोहिबिट किया गया है। तो कोविड नाइन्टीन जब से शुरू हुआ तब से तो ये बैन था ही टेम्प्रेरी रूप पे, लेकिन अब इसको परमानेंट बैन कर दिया गया है। साथ ही भी बताया गया है यदि कोई बैट्समैन आउट हो जाता है तो जो नया बैट्समैन आएगा वो स्ट्राइकर एंड पर जाएगा, यानी कि बैटिंग साइड पर वही जाएगा। अगला रूल इन्होंने ये भी कहा है कि जो बैट्समैन आ रहा है, जब आ, कोई दूसरा एक बैट्समैन आउट होके गया, दूसरा बैट्समैन अंदर आ रहा है, तो उसको टेस्ट और वनडे इंटरनेशनल मैचेस में केवल दो मिनट ही मिलेंगे, 120 सेकंड्स ही मिलेंगे स्ट्राइक लेने के लिए। ठीक है, आपको आना है और 120 सेकंड में अपनी स्ट्राइक लेनी है। वहीं टी ट्वेंटी क्रिकेट में ये टाइम रहेगा 90 सेकंड्स का। साथ ही ये भी बताया गया है कि फील्डिंग साइड से किसी भी प्रकार का अनफेयर डे या डेलिबरेट मूवमेंट होता है जब बॉलर रनिंग कर रहा हो बॉल करने के लिए, तो अंपायर इसमें जो है पेनल्टी लगाएगा फाइव रन्स की, बैटिंग साइड को पाँच रन दे देगा और बॉल को भी डेड बॉल करार देगा अगर फील्डिंग साइड से कोई भी अनफेयर या डेलिबरेट मूवमेंट होता है। साथ ही इसमें भी बताया गया है कि practice of running out the non striker. अब देखिए कभी-कभी क्या होता है, जैसे बॉलिंग करता है कोई बॉलर तो जो नॉन स्ट्राइकर होता है वो आगे निकल जाता है, तो बॉलर क्या करता है, उसको बॉल फेंकने से पहले ही उसको वहाँ से आउट कर देता है, है ना। तो उसको मैनकेडिंग बोलते हैं और इसको अनफेयर प्ले बोलते थे कि ये जो है खेल भावना के विरुद्ध है, लेकिन अब इसको लीगल बना दिया गया है। ठीक है, अब इसको रन आउट ही माना जाएगा मैनकेडिंग को। अच्छा, साथ ही आपको बता दें कि बैटर जो बैट्समैन है वो पिच के दायरे से बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, और इस तरह की जो बॉल होगी उसको डेड बॉल करार देगा अंपायर।
और यदि कोई इस तरह की बॉल है, जो बॉलर ने इस तरह की बॉल कोई फैली फेंकी है कि बैटर को ही मजबूर होना होकर पिच से बाहर जाना पड़े, तो इस तरह की बॉल नो बॉल कहलाएगी और फ्री हिट उसमें दी जाएगी। साथ ही आपको बता दें, पहले जो बॉलर वो जो स्ट्राइकर है उसको रन आउट कर सकता था यदि वो देखे कि जो बैट्समैन है वो आगे आ रहा है, है ना, advance advancing advance down the wicket before entering the their delivery stride. तो देखिए जब तक डिलीवरी लेने से पहले यदि बैट्समैन बहुत आगे जा रहा है तो बॉलर क्या है उसको रन आउट का अटैम्प्ट कर सकता था। अब इसको डेड बॉल कहलाया जाएगा ये। Which bank has joined hands with Mirchi to celebrate the teachers that always put you first? किस बैंक ने ऑलवेज पुट यू फर्स्ट के तहत शिक्षकों को मनाने के लिए मिर्ची के साथ हाथ मिलाया है? ऑप्शन आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन देखिए I D F C first bank. तो देखिए उन सभी टीचर्स को सेलिब्रेट करने के लिए जिन्होंने स्टूडेंट्स को मोटिवेट किया है, उनकी ज़िंदगी बेहतर बनाई है, I D F C first bank ने यहाँ पर रेडियो मिर्ची के साथ पार्टनरशिप की है और एक कैंपेन लॉन्च किया है जिसमें टीचर्स को धन्यवाद बोला जा रहा है और स्टूडेंट्स और टीचर्स की कुछ इम्पैक्टफुल स्टोरीज़ भी शेयर की जा रही हैं। तो ये जो कैंपेन है ये मिर्ची जॉक्स के साथ स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि टीचर्स और स्टूडेंट्स की कई इंस्पिरेशनल इंस्पिरेशनल स्टोरीज बताई जा रही हैं। बाकी I D F C first bank के बारे में आप जानते हैं, M D and C O V Vaidyanathan है, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, टैगलाइन ऑलवेज यू फर्स्ट है। हाल ही में हमने देखा था कि I D F C first bank ने open network for digital commerce O N D C को ज्वाइन किया है। In order to reduce the burden on students, which state government will institute a no bag day rule in schools and a mandatory games period once a week? छात्रों पर बोझ कम करने के लिए कौन सी राज्य सरकार स्कूलों में नो बैग डे नियम और सप्ताह में एक बार अनिवार्य खेल अवधि स्थापित करेगी? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन ए है बिहार। तो Bihar government no bag day rule schools में इंट्रोड्यूस करने वाली है। साथ ही हफ्ते में एक बार गेम्स पीरियड भी रहेगा ताकि बच्चों पर जो बर्डन है वो कम हो सके। तो वीकली नो बैग डे, इसमें प्रैक्टिकल क्लासेस जो है चलाई जाएंगी, अलग अलग तरह की एक्टिविटीज़ में कराई जाएंगी। बाकी हमने देखा था कि बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने इंडिया का लार्जेस्ट रबर डैम इनोग्रेट किया है। World Bank has approved 150 million US dollar loan for which Indian state to improve states finances and services delivery. किस बैंक ने, हाँ, विश्व बैंक ने किस भारतीय राज्य के लिए राज्य के वित्त और सेवाओं में वितरण में सुधार के लिए 150 मिलियन यूएस डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने है और सही आंसर यहाँ ऑप्शन बी रहेगा, पंजाब।
तो देखिए, पंजाब राज्य अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज को अच्छे से मैनेज कर पाए और पब्लिक सर्विसेज की जो एक्सेस है उसको बढ़ा पाए, इसलिए वर्ल्ड Bank का जो बोर्ड ऑफ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स है इन्होंने 150 मिलियन यूएस डॉलर का लोन पंजाब के लिए जो है अप्रूव कर दिया है और इसका मैच्योरिटी पीरियड 15 साल का रहेगा, ग्रेस पीरियड 6 मंथ का रहेगा। बाकी आपको जानना चाहिए वर्ल्ड Bank के कंट्री डायरेक्टर इन इंडिया ये हाल ही में नियुक्त हुए हैं, कोटे डिवोर के हैं अगस्टे टानो कोआमे। पंजाब की बात करें, गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं, कैपिटल चंडीगढ़ है, चीफ मिनिस्टर भगवत भगवंत मान है। Which state has launched CM the Hesi web portal to address public grievances? किस राज्य ने जन शिकायतों को दूर करने के लिए CM the Hesi web portal launch किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है मणिपुर। तो मणिपुर में एक वेब पोर्टल लॉन्च किया गया है ताकि जो जनरल पब्लिक है वो अपनी कंप्लेंट्स, ग्रीवेंसेस उसमें रजिस्टर कराया जा कर सकें। तो इसको लॉन्च किया है चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह ने इम्फाल में। पोर्टल का नाम है सी एम द हेसी, यानी कि इंग्लिश में बात करें इन्फॉर्म टू सी एम। तो अपने यहाँ पर जो भी दिक्कत परेशानी है, ग्रीवेंसेज है, उनको रजिस्टर कर सकते हैं। मणिपुर की बात करें, कैपिटल इम्फाल है, चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह हैं, गवर्नर ला गणेशन है। प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। Qu Dongyu is the Director General of which global body? Food and Agriculture Organization, FAO. The International Red Panda Day was celebrated on which day in 2022? Answer is third Saturday of SEPTEMBER, यानी कि 17 सितंबर को मनाया गया। At which location was Queen Elizabeth II crowned, also the site of her marriage and her funeral? Answer is Westminster Abbey. Indians remitted how much billion US dollar in quarter first of fiscal year 23 under RBI's liberalized remittance scheme? Answer is 6.04 billion US dollar. The center will soon introduce which scheme to encourage states to cut down on their use of fertilizers? Answer is Pradhan Mantri Promotion of Alternate Nutrients for Agriculture Management Yojana, यानी कि PM Pranam. In the most recent UNDP report, Switzerland ranked first among countries in the Human Development Index, which stood second? Answer is Norway. Top 5 देख लीजिएगा इसकी। While the late Queen of Britain was also the head of state of 14 Commonwealth realms, how many nations are a part of the Commonwealth of Nations, a group of countries composed mostly of former British colonies? Answer is 56. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। अच्छा, एग्ज़ाम देने से पहले ये ज़रूर देख के जाया करें आप, पॉलिसी रेपो रेट क्या है और स्टैंडिंग डिपॉजिट रेट क्या है, मार्जिन स्टैंडिंग रेट क्या है, बैंक रेट क्या है और ये रिवर्स रेपो रेट क्या है, C R R, S L R, ये आप ज़रूर देख कर जाइएगा अपने मेंस एग्ज़ाम से पहले।
आज के Assignment Questions देखेंगे। Pala wetland is the largest natural wetland in the state of which state has become the first state to grow industrial cannabis? What's the theme for World Alzheimer Day observed every year on September 21st? In the Indian Parliament, who is currently the leader of the house in the Rajya Sabha? Which constitution amendment introduced the 100% economically weaker section quota? Center ceasefire agreement with National Socialist Council of Nagaland Niki extended for a period of year or years from September 8th. तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फैमिली फ्रेंड्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.